हाई हेलो नमसकार दोस्तों एक बरफिस से आप लोगा स्वागत है तो चलिए स्टार्ट करते हैं रॉबिन सर्मा की बुक डमाउंखु सोलिस फरारी यानि एक सन्यासी जिसने अपनी संपत्ती बेच दी मैं हैरान था अचमबित था ये देखकर कि जिस इनसान ने अडालत में खड़े होकर अंगिनत कानूनी मामले जीत कर पूरे डेस में नाम और सहरत कमाया था आज वही प्रख्यात वकील उसी भड़ी अडालत में जमीन पर गिरा हुआ था वो इनसान जो अपने काम और सफलता के लिए मसहूर थे जिनके सानो सौकत के चर्चे होते थे आज वही इ आराम देने की सभी कोशिशे व्यर्थ लग रही थी और मैं बैठा यही सोच रहा था नहीं आप ऐसे नहीं मर सकते जिस इनसान ने जिंड़िगी अपनी सर्थ पे जी हो जिसने अपना मुकदर खुद लिखा हो वह इनसान इसे नहीं मर सकता ऐसे नहीं मर सकता वह इनसान ज जब मैंने उनके डफ्टर में काम करना सुरू किया था, धीरे धीरे हमारे संबंध अच्छे होते गए, साइड में उनको सबसे करीब से जानने लगा था, यकीन नहीं हो रहा, था कि ये वही जूलियत मेंटल है, सत्रा साल पहले क्या टेज था इनकी आखों में, भी तो इतने सारे लोगों के बीच उन्हों ने मुझे चुना, एक मामूली लड़के को, जिसका दूर दूर तक चालाकी से कोई तालुक नहीं था, हाँ बस ये कि मैं अपने बलबूते पर हावद लाव स्कूल में पर कर आया था, जूलियत के साथ काम करना खुसनव सिवी थी मेरी, आपको ये जानकर साइध हैरानी हो, जितनी सक्ति वो दुनिया को दिखाया करते थे, उनके अंडर उतना ही नर्म दिल एक बच्चा छुपा हुआ था, जो भावुक भी था और नादान भी, लेकिन जो दुनिया डारी की फिक्र से बंधा हुआ था, उनका सांदार भव्य बंगला या चमचमाती लाल रंग की फरारी के पीछे कुछ तो रहसे था, जो सब कुछ होते हुए भी उनके अंडर एक अजीब सा अकेला पन होने लगा था, कुछ तो राज था उनकी असर, उनके काम और वेवार दोनों पे देखने को मिलती थी, और साइद यही उनकी बेचैनी का कारण भी बन रही थी, साइद दुनिया की इस दौर में वो पीछे रहना नहीं चाते थे, अभी तो सहरत और काम्याबी भी की भूख उन्हें दिन बदिन निगल रही थी, ये तुम क्या कह रहे थे, जूलियन, सब कुछ तो ठा तुमारे पास, फिर भी ये कैसे भूख की तुम्हें, क्या कुछ अना था तुम्हें, क्या चाहिए था तुम्हें, किस चीज की तुम्हें टलास थी, आधी उम्र के होके भी वो बुजुर्ग लग रहे थे, एक गहडी ठकान उनके चेहरे पर हमेशा कायम थी, और साथ ही वो हसना भी भूलने लगे थे, मुझे अब भी याद है, जब वो मुझसे अपने खालीपन की सिकायत करते थे, वो कहटे थे कि अब वो वकालत से उप चुके हैं, आज दिल का दोड़ा पढ़ने से वही महान इंसान जमीन पर यू गिरे हुए थे, जैसे मानों क कि प्रक्रीटी ने उन्हें जिन्गी के असली माइनों से मिला दिया हो, दूसरों के लिए जीना यही वज़ा थी, जो कि नौजवान जूलियन ने वकील बनने का सपना देखा था, और अब ये वज़ा कहीं गुम हो चुकी थी, इस खालीपन के पीछे एक गहरी कहानी थी, कुछ लोगों ने मुझे बताया था कि मेरे डाखिले से पहले फर्म में जूलियन के साथ एक बड़ी घटना घटी थी, जिससे उनकी जिन्गी बडल दी, तब मुझे ये डिवारे पर्दों से मजबूत मालूम पड़ी, इस राज से मैं अब तक अंजान था, कोई भी उस अपाट का जिक्र नहीं करता, जिसने जूलियन से साइड उनका जमीर छिन लिया, मुझे जानना था कि उस रोज जूलियन के साथ ऐसा क्या हुआ था, जिसने मेरे सबसे अच्छे डोस्त की ये हालत की, और आज मेरे ही सामने जूलियन पड़े हुए थे, और मैं हमेशा की कुछ ना कर सका, अब कमपनी जूलियन के बिना अपाहिस सी होने लगी थी, और तुरंत ही अपाट कालीन बैठक बुलाई गए, इस बैठक में जो कुछ भी कहा गया, उसने मुझे जंजोर कर रख दिया, सबसे पहले सभी को सुचित किया गया, कि जूलियन मेंटल को डिल क दोड़ा पड़ा था, और कि उनकी हालत नाजुक बनी हुई है, आगे जो मैंने सुना, वो सब्द मुझे आज तक याद है, मुझे ये बताते हुए बहत डुक है, कि जूलियन मेंटल ने हमारे परिवार को अलविदा कहने का निरने ले लिया है, मुझे लगता था कि मैं जूलियन को सबसे करीब से जानता था, पर साइड ऐसा नहीं था, मैं जानता था कि उन्हें ये सब बोज लगने लगा था, लेकिन मुझे ये अंदाजा नहीं था, कि ये नौबत इतनी जल्डी आ जाएगी, हाँ ये सच था, डेस के सबसे बड़े वकीलों में से एक महान जूलियन मेंटल अब कभी वकालत नहीं करेंगे, आज पूरे तीन साल बीच चुके हैं, मुझे आज जूलियन के बारे में सिर्फ इतना पता है कि उन्होंने अपना आलिसान बंगला और उस लाल फरारी को बेच कर मन की सांटी के लिए वो भारत रवाना हो गए थे, कभार आज भी अपनी मस्रूफियत से वक्त निकाल कर जूलियन मेंटल को याद कर लेता हूं, मगर ये जिन्गी मुझे चौकाना छोड़ दे, तो इसे जिन्गी कैसे कहेंगे, एक दिन मेरे दफ्टर में लगबक 30 साल का एक नौजवान व्यक्ती आया, वैसे जादा काम हो करने की वज़ा से मैं लोगों से कम ही मिलता जूलता हूं, पर उस तो बात थी उस व्यक्ती में, जो उस पर नजर पढ़ते ही, मैं काफी मुहित हो गया, एक अलग साही सुकून था उनके चेहरे पर, जो उसे बाकियों से अलग कर रहा था, मैं मानों उसकी मौजूदगी से सम्मोहित हो चुका था, कि तभी अचानक उस व्यक्ती ने बड़ी ही विनमरता से मुझसे कहा, क्या आप अपने सभी महमानों से इसी तरह पेश आते हैं, जिसने आपको अडालत के डाव पेश सिखाए हैं उनसे भी, ये सुनते ही मेरा होस उड़ गया, मैं चौक गया, वो नौजवान सा दिखने वाला व्यक्ती जूलियन है, उत्साह की लहड मेरे अंडर मानों उमरती जा रही थी, ये आखिर कैसे मुमकिन हो सकता है, मुझे समय लगा ये यकीन करने में, पर ये सच है, एक बदला हुआ जूलियन मेंटल मेरे सामने इस तरह खड़ा है, मानो फरिष्टे भी उसे डेख कर सरमा जाए, ये सहत सी मीथी आवाज, ये तीज, ये ठाहराव, आखिर क्या किया था जूलियन ने इन तीन सालों में कि उसे पहचान पाना भी अब मुस्किल हो रहा था, और एक बदल फिर जूलियन मेंटल ने मुझे अचमभित कर दिया, आख इसे ये बुजुर्ग से दिखने वाले जूलियन इस तरह बदल गए कि मानो सभी डेवी डेवता इनी पर महरबान हुए हो, आखिर इन तीन सालों में जूलियन कहां थे और क्या कर रहे थे, ये सभी सवाल मुझे उच्सुक कर रहे थे, लेकिन इस से पहले कि मैं कुछ बिमार परने के बाद डॉक्टर्स ने उन्हें सलाह दी कि उन्हें अब काम्याबी की भूख त्याग नी होगी, क्योंकि यही बात अब उनकी जान की दुस्मन बन गई थी, उस वक्ट जूलियन ने अपने जिन्गी का सबसे बड़ा फैसला लिया, ये फैसला था अपनी ज जाल फरारी बेच कर भारत जाने का फैसला लिया, जूलियन किसी बच्चे की तड़ा उचसाहित होकर मुझे अपनी कहानी सुना रहे थे, उस जगा के बारे में जहां सारी जीवन सैली प्रकृती की गोद में खेलती है, किस तरह वो गाउं गाउं में, कभी रेल से, तो कभ मीलो पैडल चल कर अपना बिखडा हुआ जीवन समित रहे थे, मैं खुस था कि जूलियन अब दुबारा हसना सीख चुके थे, जूलियन ने तब मुझे बटाया कि जगा जगा घूमने पर उन्हें हिंदुस्तानी सन्यासियों के बारे में पता चला, ये सन्यासी उम्र के म जूलियन इन्ही सन्यासियों के साथ अपना समय बिटा रहा था, उन अध्याप पीको के साथ राकर आये हैं, जो बिना दच्छिना के जीवन जीने का सलीका सिखाते हैं, तबी जूलियन ने मुझे कुछ ऐसे बात बटाई, जिसने मेरे पैरो तले जमीन हिला दी, कस्मीर की वादियों में घूमते वक्त वो एक खास योगी से मिले, जिन्होंने जूलियन को उमीट की किरन दिखाई, जूलियन की ही तरव योगी भी एक सफल वकील थे, जिन्होंने मुह माया त्याक कर सन्यासि जीवन को चुना, योगी ने जूलियन को बटाया कि कस्मीर से मिलो हिमाले की चोतियों पर सिवाना नाम की एक बस्ती है जहां हिमाले के सबसे अध्यात्मिक सन्यासियों का व्यास है ये सन्यासि उम्र के हर पड़ाव को पार्च कर चुके हैं और कुछ तो अध्भुत सक्तियों के मालिक हैं वो जीते जी ग्यान के सागर हैं जिने आत्मा और सर को ट्रिप्ट करने की संधर्व में प्राचिन कला हासिल है उन सन्यासी को कोई भी सामाने व्यक्ति नहीं धुन पाता ये सुनते ही जूलियन को मालूम हो चका था कि अब उनकी मंजिल कहां थी तब बिना वक्त गवाय वो सिवाना की खोज में जुट गये अगली सुबह जूलियन की तलास भी सुरू ही सुरवाटी दिनों में उसे बहुत दिक्टों का सामना तो नहीं करना पड़ा लेकिन जैसे जैसे समय बीटा गया जूलियन की मुश्किले बढ़ती गई रास्ते कठीन और जानलेवा बन चुके थे और अब तो खाना और पानी भी काफी नह लकिन जूलियन ने हार नहीं मानी हिमाले की उची पहाडियों पर उन खुबसूरत वादियों में अकेले ही चड़ाई पर निकल पड़े मैंने डबी हुई आवाज में जूलियन से पूछा कि क्या घर बार छोड़ना कठी नहीं था उनका जीवन उनका जवाब उनकी ही तर नहीं मिलती जूलियन कई दिनों तक हिमाले पर भटकते रहे और अंट में उनकी सेहत भी उनका साथ छोड़ने लगी थी एक मोर पर आकर वे तूट से गए उनकी आखों के सामने उनकी पिछली जिनगी के पल किलकारिया भर रहे थे वह क्या धुनेने आये थे यहां और क्य उन्हें वो मिल पाएगा यही सोचते सोचते जूलियन की आखे बंध हो रही थी लेकिन तभी जूलियन ने अपने सामने एक छवी देखी मैं ये सोच रहा था कि उस सुनसान और अंजान इलाके में किसी मनुशिका होना कितना संभव होगा खैर जूलियन ने हो सम्हालते लाल कपड़ों में लिपते उस व्यक्ती से मदद की गुहार लगाई जैसे ही वो व्यक्ती जूलियन की तरफ मुड़ा उसकी दिविता देखकर जूलियन डंग रह गये ऐसा अधुत स्वरूप जूलियन ने पहले कभी नहीं देखा था जिससे प्रभावित होकर जूलियन ये समझ आ चुका था कि ये सिवान के उन सन्यासियों में से एक होंगे उस व्यक्ती ने जूलियन से पूछा कि आखिर वो सिवान के सन्यासियों को क्यो धून रहा था तभी जूलियन ने उन्हें अपनी पूरी कहानी बताई और तब सन्यासी उन्हें एक सर्थ पर अपने स मदद करना उस पल से ही सन्यासियों की तड़ जूलियन का मकसद भी दुनिया को जीने की एक बहटर जगा बनाना होगा अब जूलियन ने चैन पाया और सिवान के उस सन्यासि के साथ निकल पड़े रहस्यमय सिवान तक पहुँचने के लिए कई घंतों तक घुमावदार और जतिल रास्तों को पाड़ करके जूलियन और सन्यासि एक हड़ी भड़ी घाती में पहुच गये एक तड़फ हिमाले की उची पड़वत माला तो दूसरी और चीर के घंगोर पेंड इन डोनों के सम्मिलन से घाती की सुन्दरता को अदभूत उचाईयों पर पहुचा दिय चीर और चंदन के पेंडों की खुस्बुक ने पूरे वाटावरन को सम्मोह कर दिया था जंगल में चहाचाते पंची मानों पेंडों पर नाच रहे हो धरती पर अगर स्वर्ग हो तो सायद ऐसा ही होता कुछ दूरी तक चलने के बाद आखिरकार सिवाना नामक वो बस्ती जूलियन के बिलकुल सामने थी गुलाब के फूलों से सजी हुई इस बस्ती के बीचों बीच एक मंदिर बना हुआ था इस बस्ती का हर व्यक्ती एक सन्यासी था हर एक चेहरे पर हशी और मुस्कुराहत थी जूलियन को ऐसा लग़ दा था मानो तनाव नाम की बिमारी इस गाउं में ठी ही नहीं और ना ही कभी किसी ने तनाव अनुभव किया होगा जैसे जैसे जूलियन ने यहाँ समय बिटाया उसे इस जगह की डिवेटा और अधुटा का एहसास होने लगा मानो यही वो लगा सकती थी जो की अपनी काड़ोबारी जिन्दगी में गुम्रा होकर उन्होंने ट्याग डी थी इसी तरह जूलियन के जीवन की एक नई शुरवात होने लगी जो उनके पिछले जीवन से बिल्कुल अलग काफी असाधारन थी जूलियन की अविश्वसनिय कहानी सुन्ते सुन्ते कब सुबह से साम हो गई पता ही नहीं चला एक वक्ट के लिए ऐसा लगा कि मानो मैं भी उन्हीं के साथ हिमाला की सैर पर था लेकिन अब जूलियन का बदला हुआ व्यक्ति तो मुझे भी अपनी तरफ आकरसित कर रहा था अब तो मेरा भी मन है इस समोही त्रिप् जूलियन की तरह अपने कल वाले व्यक्तितों को खो दिया है कभी मुझे भी छोती से छोती चीज में खुशी मिलती थी और अब मुझे उस एहसास की जलक भी याद नहीं है मेरी रूची को भापते हुए जूलियन ने अपनी कहानी की गती बढ़ाई सिवाना समुदाय की लोगों ने अपना इसने जूलियन के प्रती व्यक्ति करते हुए उन्हें अपने समुदाय का हिस्सा बना लिया जूलियन अपने ग्यान को बढ़ाने हे तू अपने तन और मन से हर एक पल योगी की तरह बिटाने लगे उन सन्यासियों का वो ग्यान तई वर्सों की कथोर अपस्या का नटीजा था और वो सब कुछ उस ग्यान को जूलियन के साथ बातने के लिए तयार थे और वो बिना किसी संसे के जूलियन उन सन्यासियों के साथ बैठ कर जीवन के कई अर्भुत विशयों पर विचार करते जो उन्होंने जीवन में प्राप्त की थी जल्द ही जूलियन समझ चुके थे कि वो अपने मन को विचलित होने से कैसे रोक सकते हैं जैसे जैसे दिन रात महीने बिट्टे गए जूलियन को एसास होता चला गया कि अब उनके अंदर एक छमता है जिसे वो दूसरों की भलाई के लिए उपयोग में ला सकते हैं सिवाना के पहले तीन हपतों में ही जूलियन को अपने अंदर एक बदलाव महसूस होने लगा उनको हर एक छोती से छोती चीज में आनंद आने लगा चाहे वो अंधेरे में चमचमाते सितारे हो या फिर मकडी का एक जाला भी क्यों ना हो उन्होंने बटाया कि कुछ महीनों में ही उन्हें मन की सांती और आत्मा की ट्रिप्टी का एहसास होने लगा जो उन्होंने कई सालों तक सहर में रहकर अनुभव नहीं किया था अंट में जूलियन को अपने जीवन की कीमत का अंडाजा हुआ और अपनी असली मंजिल का एहसास हुआ ये सब उन साद्वों की वज़त से मुमकिन हो पाया था मदूर आवाज में उन्होंने ये भी बताया कि हमें पहले अपने मन और आत्मा को टिप्ट करना आना चाहिए तभी हम अपने जीवन और अपने सपनों को जी सकते हैं तभी अचानक जूलियन ने जाने की बात की क्योंकि मेरे दफ्टर का समय हो चुका था मेरे बहुत विंटी करने पर भी वो नहीं रुके उन्होंने कहा कि तुम्हारे और इस पूरे समाज को बुधीमता प्राप्त करने का अधिकार है मैं तुमसे वादा करता हूँ कि मैं तुम्हारे साथ अपना ज्यान जरूर बातूंगा वो मेरे दफ्टर से तो जा चुके थे लेकिन अपनी छाप मुझ पर छोड़ चुके थे और मैं अपना सर पकर कर सोचने लगा कि मेरी दुनिया कितनी छोटी थी मुझे आज एहसास हो रहा है कि बचपन में जो उलास और मासूमियत मुझ में थी अब वो नहीं रही और किसे पता साय जूलियन की ही तरह मैं भी किसी दिन ये सब दुनिया डारी छोड़ कर उनी की तरह त्रिप्टी की तलास में ही कही दूर निकल जाओं इन सभी ख्यालों के साथ मैं अपने डप्टर से बाहर निकला और तेज धूप में अपनी मंजिल की ओर चल पड़ा जैसा कि जूलियन ने कहा था वो साम को मेरे घर पहुँच गये जैसे ही मैंने डरवाजा खोला जूलियन को लाल रंके अजीब से एक पोसाक में देख कर मैं हैरान हो गया जूलियन से दोबारा मिलने की उच्छुक्ता में दिन भर मैं मुश्किल से ही कुछ काम कर पाया था इसलियन ने भी बिना वक्त गवाए उन रहस्यों को मेरे सामने एक एक कर खोलना सुरूर कर दिया और अपनी अधूरी कहानी के बारे में बताने लगे और ना जाने क्यो मेरे मन को अभी भी जूलियन की बातों पर विश्वास नहीं हो रहा था अचानक से मेरे मन से एक उलजन सी आने लगी क्या हरवद यूनिवर्सिटी से पढ़ा हुआ ये वकील सच में अपना घर बार त्याक सकता है कहीं जूलियन मुझसे कोई सरारत तो नहीं कर रहे थे लेकिन फिर जूलियन ने मेरा सक दूर किया जूलियन सांती से चाय की प्याली में चाय भरने लगे चाय प्याली में भर कर गिर रही थी पर जूलियन रुखने का नाम नहीं ले रहे थे आखिर मेरे सबर का बांध तूटा और मैंने पूछी लिया ये क्या कर रहे हो तुम इसमें और चाय नहीं आएगी, ये भड चुका है और जूलियन ने मुस्कुराते हुए कहा जिस तरह इस भड़ी हुई चाय की प्याली में और चाय नहीं आ सकती, उसी तरह तुम्हारा दिमाग भी तुम्हारे अपने ही ख्यालों से भड चुका है, ऐसे में नया ख्याल उसम जुलियन का सबसे अहम और सबसे बड़ा घ्यान हासिल हुआ है जिसने उनकी जिनगी बदल दी थी यह घ्यान था उनकी जीवन के उन अनमोलसात सुत्रों का जुलियन ने अपनी आखें बंड कर ली जैसे मानों वो इस दुनिया से पड़े वापस हिमाले की उनी वादियों मे अब यही कहानी जूलियन मुझे सुना रहे थे। जूलियन कहने लगे तुम एक सांदार हरे भरे और सुनहरे बगीचे में बैठे हो। पूरा बगीचा बहुत ही सुन्दर फूलों से भड़ा हुआ है। तुम्हारे आस पास सब कुछ बहुत सांथ है। इस बगीचे में उस बगीचे की सांथी भंग हो जाती है। तभी एक डरवाजे के तूटने की आवाज आती है। जिसमें से एक सुमो पहलवान बाहर आता है और बगीचे के बीचों बीच भूमने लगता है। उस सुमो पहलवान ने एक पतली सी टार का लंगोत बनाकर पहन रखा है। जै लेते ही उसे गुलाब के फूल की सुगंद आती है और वो तुरंट से वापस खड़ा हो जाता है हो समालते हुए वो आसपास दिखने लगता है और उसे जारियों में से एक रास्ता दिखता है जो धेर सारे हीरो से भारा पड़ा है बीना वक्त गवाए वो सुमो पहलवान उ और तुम्हारी आखों से ओजल हो जाता है ये कैसी अजीब सी कहानी थी क्या तुम इस कहानी को सुनाने इतनी डूर गए थे मैंने जूलियन से बड़ी ही बेबाक आवाज में पूछ लिया इस पर जूलियन ने मुझसे मुस्कुराते हुए कहा कि उसने भी सिवाना के सन्य से कुछ ऐसा ही पूछा था जब उस महान सन्यासी ने जूलियन को ये कहानी सुनाई थी और मैंने भी जूलियन की ही तरा कहानी में छुपे हुए उन साथ सुत्रों को नजर अंदाज कर दिया था और अब बारी थी जिन्डिगी के इनी छुपे हुए साथ सुत्रों को जान और अगर तुम उसमें गलत विचार पालते हो तो तुम्हें मन के बगीचे में नकरात्मक उर्जा या नेगेटिविटी पैदा होगी एक बगीचे में हम जैसे बीज बोते हैं हमें उसी तरह के फल और फुल मिलते हैं ठीक इसी तरह जब हम अपने दिमाग में लगतार सकरात करात्मक बातों के बारे में सोचते हैं हमारा दिमाग भी उसी खुबशूरत बगीचे की तरह हमें अंदर से संतूस्त और उपजाव रखेगा लेकिन अगर हम अपने अंदर नकरात्मक विचार भरते हैं तो इसका अंजाम भी गलत ही निकलता है हमारे जीवन में गलतियों का कोई स्थान नहीं होना चाहिए हमें हमारे जीवन के हर उस एक सबक से कुछ न कुछ सिखने सिखते रहना चाहिए यही है हमारे जीवन का पहला सिध्धान्त दूसरा सिध्धान्त इस कहानी का दूसरा सुत्र छुपा हुआ है उस लाइट हाउस में जो कि हमारे जीवन के सबी उदेशियों को डरसाता है जिस तरह एक लाइट हाउस सतिक्ता से किसी भी नौका या जहाज को अपनी रोशनी से सही रास्ता दिखाता है ठिक उसी तरह हमें भी अपने जीवन के लच्छ और महत्वकांचाओं की और सतिक्ता से बढ़ना चाहिए उन्हें पूरी तरह से जानना ही हमारे सबसे पहला करतव्य है भले ही हमें देर लगे लेकिन एक ना एक दिन हम अपनी मंजिल तक पहुँच ही जाएंगे हमें हमारे लच्छ की ओड़ बढ़ने के लिए एक जुनून की बहुत जरूत है और उस जुनून को पाने के लिए हमें अपने अंदर आत् करनी होगी जिससे हमें आगे बढ़ने की प्रेरना मिलेगी दूसरा हमें हमारे उपर सकरात्मक दवाव बनाए रखना होगा जिसे हम हमारे लच्छ के मर्ग से मार्ग से भटक ना जाएं तीसरा मंजिल हासिल करना यही एक महत्वपून चीज नहीं है उस मंजिल तक उटकर उस किताब को खोल कर देखे जिससे तुम्हारे अंदर अपने लच्छ की और पहुचने की प्रेरना बनी रहेगी और तुम्हारा मन विचलित नहीं होगा पाच्वा 21 अंको का जादूई नियम यह सब टकनीक और जादूई नियम तुम्हारे तुम्हें लगातार 21 दिनों तक और निरंटर एक ही समय पर करना होगा जिससे वो बात तुम्हारे रोजाना नियम यानी रूटीन का एक अहम हिस्सा बन जाएगा तीसरा सिध्धान्ट जिंडगी का वो तीसरा सिध्धान्ट कहानी में अजीब से डिखने वाले उस सुमो पहलवान कैंजे से ठीक इसी तरह हमें भी अपने जीवन में मेहनत के साथ साथ अनुसासन का भी ख्याल रखना चाहिए हमें अपने मन को काबू में रखना ही आना चाहिए हमें उसे अपने सरीर का एक अहम हिस्सा बना लेना होगा काम्याबी हमेशा हमारे ही भीतर से आती है हमें अपने आपको अपने विचारों को कैसे रखते हैं काम्याबी उस पर निर्भर करती है हमें हमारे मन और आत्मा को निरंतर सुध करते रहना चाहिए तुम्हार चौथा सिध्धान्ट समझ आता है उस सुमपहलवान के लंगोत में जी हाँ वो लंगोत जो पतले टार से बनी हुई थी वोई भी टार धेर सारे पतले टारों को जोड़ कर बनती है भले ही ये पतली टारे अपने आप में कमजोड हो लेकिन साथ मिलने पर ये एक मजबूत ट बनाती है ठीक इसी तरह हमारे जीवन में वो बहुत सारी छोती लेकिन अच्छी आड़ते होती है जिन पर अकसर हम जादा ध्यान नहीं देते लेकिन ये सभी साथ मिलकर एक बड़ा फर्क लाती है फिर चाहे वो सुबह जल्दी उथना हो या फिर पौस्तिक खाना खाना हो ये सभी आड़ते भूले भले ही जादा बड़ी ना लगती हो लेकिन एक लंबे समय के बाद यही चीजे आपको एक बहटर इंसान बनाती है और आपकी सफलता टै करती है अपने अंडर हमेशा एक सकरात्मक इच्छा सक्ती का संचार बनाए रखे जिससे आत्मा हमेशा सीत पाच्वा सिध्धांट इस कहानी का पाच्वा सिध्धांट उस सोने की घड़ी से जुड़ा हुआ है जिसे उठाते वक्त सुमों पहलवान गिर जाता है आप समझ ही गए होंगे कि ये घड़ी हमारे जीवन के समय को डर साती है अमीर हो या गरीब सभी के पास हर रोज 24 घ मतलब ये नहीं है कि हम हर वक्त काम ही काम करें लेकिन अपने काम सामाजिक जिन्रगी और परिवार के बीच इसी समय का एक अच्छा संतूलन बनाए क्योंकि हर सफल इनसान दिन में उसी 24 घंते में वो सब कुछ कर लेता है जिसके बारे में हम सिर्फ सोचते ही रहते हैं एक पालन करना चाहिए छथा सिधान छथा सिधान जुरा हुआ है गुलाब के फूल से जिसे सूंकर उस पहलवान को होस आया था एक मसहूर चीनी कहावत है कि जो लोग दूसरों को फूल देते हैं अक्सर उनके हाथों में फूलों की खुश्बू रह जाती है और यही खुश् आप नहीं लगा सकते इसी लिए दुनिया के सबसे अमीर लोग डान पुन्यकर अपने मन को संतुस्त करते हैं तो यदि आपको भी यही सुख चाहिए तो दूसरों की मदद करना सीख लीजिए एक मसहूर कहावत है कर भला तो हो भला यह कहावत इसी सिध्धान को दरसाती ह हमें अच्छाई का काम कभी छोड़ना नहीं चाहिए और किसी अच्छे काम के बदले अच्छे फल की उमीद नहीं करनी चाहिए हमें बिना किसी स्वार्थ के भलाई का काम करना चाहिए तब हमारी अंतरात्मा को जो खुशी मिलेगी उसे हम चंद सब्दों में बयान नहीं कर सकते सात्वा सिध्धांत आखिरकार इस कहानी का आखड़ी यानि जीवन का सात्वा सिध्धांत जुरा हुआ है कहानी के नायक के रास्ते से ये हीरे कुछ और नहीं बलकि जिंडगी के वो छोते छोते पल हैं जो हमें धेर सारी खुशिया देते हैं लेकिन हम अक्सर इने नजर अंडाज कर अपने अटीत के बारे में सोच सोच कर दुखी होते हैं या फिर अपने भविशे के लिए परिसान और इन सब में हम अपने आज को जीना भूल जाते हैं फिर चाहे वो अपने परिवार के साथ समय बिताना हो या अपने बच्चों के साथ खेलना या फिर द खुशियों का गला मत घोतना जिस रास्ते पर तुम चल रहे हो जीवन के उसी रास्ते पर चलते चलते तुम्हें अपनी खुशियों का एसास जरूर होगा क्योंकि खुशिया धुनने से नहीं मिलती बलकि हर छोती चीज में इस खुबसूरत एसास का आनन्द लिया जा सकता ह झाल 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 झाल